Hello guys, welcome back to my channel dear mom bags. Guys एक बार फिर से आपके लिए बहुत ही बेहतरीन वीडियो लेकर आई हूँ और ऐसी वीडियो लेकर आई हूँ कि आप बहुत ही Aasan tarike se बना पाएंगे। आज एक ऐसी किट बनाना सिखाऊंगी आपको जो कि Ladies kit होगी और जिसको लेडीज़ यूज़ करते हैं और आप Aasan tarike se बना पाएंगे। तो देर न करते हुए आइए अपना वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं एक कपड़ा है और एक पेस्टिंग पेपर है। जिस साइड से दाने दाने हैं उस साइड से कपड़े को रखना है और प्रेस करना है और शीट तैयार करनी है। इससे पहले गाइज अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और Aasan tarike se bag banana चाहते हैं या रीयूज़ ओल्ड क्लोथ्स को करना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। यहाँ पर आप देख रहे हैं गाइज इस तरीके से हमारी ये शीट तैयार हो गई है, कंप्लीट शीट रेडी है। और यहाँ पर इसकी चौड़ाई है साढ़े दस इंच यानी कि टेन पॉइंट फाइव इंचेस और लंबाई है चौबीस इंच यानी कि ट्वेंटी फोर इंचेस। ठीक है, तो अब हमने इस शीट को क्या करना है, ये कंप्लीट शीट है, इसको डबल फोल्ड करना है और डबल फोल्ड करने के बाद बराबर बराबर अच्छे से प्रेस करके चाहे बना लें और हम इसको बराबर बराबर भागों में कट कर लेंगे। ठीक है, डबल फोल्ड करेंगे, कट करेंगे। फिर अब ये दो पीस हो गए। अब दो से हमने एक पीस को लेना है, फिर डबल फोल्ड करना है और कट करना है। ठीक है, तो मैंने ये कट कर लिया। ये हो गए हमारे पास तीन पीस। अब दूसरे पीस को भी हमें डबल फोल्ड करना है और इसको कट करना है बराबर बराबर भागों में। ठीक है, तो केवल हम एक शीट से बना रहे हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये देखिए। ठीक, तो चार शीट हमारे पास तैयार है six by ten point five inches की और दो प्लेन कपड़े हैं। इन कपड़ों की चौड़ाई है सिक्स इंच यानी कि छः इंच और लंबाई है साढ़े नौ इंच यानी कि नाइन पॉइंट फाइव इंचेस। दो कपड़े हैं हमारे पास, ये दो पीस हैं और दो पीस हमने जिप ले लेनी है, एक एक रनर ऐड कर लेना है और जिप की जो लेंथ है सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस है यानी कि आधा इंच एक्स्ट्रा। ठीक है, तो दो जिप ले लेनी है, दो प्लेन कपड़े लेने हैं और चार शीट हमारे पास ये रेडी है। अब हमें एक शीट लेनी है और एक प्लेन कपड़ा लेना है। तो शीट का भी सेंटर पॉइंट निकाल लेना है। ठीक, और कपड़े का भी जो प्लेन कपड़ा है उसका भी हमें सेंटर पॉइंट निकाल लेना है चौड़ाई वाले हिस्से में से। ठीक है, तो अब हमने क्या करना है, आधे सेंटर पॉइंट से आधे इंच पर टिक करना है यानी कि पॉइंट फाइव इंचेस पर टिक करना है आधे इंच पर। और उसके बाद कपड़े को रखना है, जो हमने प्लेन कपड़ा लिया है शीट पर वो रखेंगे और ऊपर साइड से हमने डेढ़ इंच पर टिक करना है यानी कि वन पॉइंट फाइव इंचेस पर टिक करना है। उसके बाद टू इंचेस पर टिक करना है। बीच में आधे इंच का गैप होगा और उसके बाद हम पाँच इंच की लाइन डालेंगे यानी कि टू पॉइंट फाइव इंचेस एक साइड और टू पॉइंट फाइव इंचेस एक साइड यानी कि फाइव इंचेस और आधे इंच की दूरी से एक लाइन और डाल लेंगे सेम तरीके से पाँच इंच लंबाई में और आधे इंच चौड़ाई में। उसके बाद सेंटर में एक लाइन डालेंगे जहाँ से हमें इसको कट करना है, ठीक है? तो किनारे किनारे हमें सिलाई कर लेनी है। यहाँ पे सिलाई करना है किनारे किनारे और बीच वाली लाइन पे हमें कट करना है। तो मैं आपको सिल करके दिखा रही हूँ गाइस, यहाँ पर आप देख रहे हैं किनारे किनारे मैंने सिलाई कर ली है। ये देखिए ये देखिए। और इसके बाद हमने ये सिलाई करने के बाद हमने इसको डबल फोल्ड करना है और छोटा सा कट लगाना है, ठीक है? अब हमने इसमें छोटा सा कट लगा लिया, इस तरीके से ले आएँगे फिर और कट करेंगे, बिल्कुल लाइन पर कट करेंगे और किनारे में छोटा छोटा तिरछा करके कॉर्नर दे देंगे इस टाइप से, ठीक है? ताकि किनारा बन के आ जाए, कॉर्नर बन के आ जाए। इस तरीके से मैंने कट कर लिया, आपको दिखा दिया, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। इस तरीके से छोटा सा तिकोना टाइप में हमें कट लगा लेना है। फिर इस कपड़े को बैक साइड को ले लेना है और गाइस प्रेस कर लेनी है। मेरा कपड़ा बिना प्रेस के भी चल जाएगा, इसलिए मैं नहीं कर रही हूँ। और उसके बाद हमने जिप तो हमने ले ही रखी है, उसी जिप को हमने इस तरीके से रखना है, आप देख सकते हैं बैक साइड से रखना है इस प्रकार से, ताकि ये फ्रंट साइड को आ जाए और किनारे किनारे स्टिच कर लेना है। अगर आप ऐसे नहीं सिल पा रहे हैं तो प्रेस कर लें गाइस, या फिर स्टिच भी कर सकते हैं एक बार, ठीक है। तो मैं किनारे किनारे सिलाई करके दिखा रही हूँ। और एक स्टिच करने के बाद हमने इसमें क्या करना है, डबल स्टिच कर लेना है ताकि इसमें सुंदरता आ जाए, क्योंकि हम लेडीज़ के लिए बना रहे हैं तो ज़रूर सुंदर बनाना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं इस तरीके से ये आ गया। अब ये जो बैक साइड में कपड़ा था इस तरीके से रखना है और एक साइड से तो जुड़ा हुआ है ही, तीन साइड से हमें सिलाई करना है। तो अंदर साइड की पॉकेट का जो कपड़ा है, अगर आप डबल स्टिच देंगे, मैं डबल स्टिच कर रही हूँ तो और ज़्यादा बेटर होगा, ठीक है। तो ये देखिए अंदर साइड की पॉकेट हमने सिल ली, एक साइड से तो जुड़ा हुआ है ही, डबल स्टिच कर ली। अब एक्स्ट्रा जिप को हमने काट छाट देना है। देखिए अंदर साइड से इस तरीके से ये आ गया और ये देखिए पॉकेट हमारी रेडी है, ठीक है। और सीधा सीधा कपड़ा पॉकेट के अंदर आया है। सेम तरीके से दूसरी शीट भी तैयार कर लेनी है, यानी कि दो शीट हमें ऐसे ही तैयार करनी है। तो एक शीट मैंने आपको तैयार करके दिखाई है, एक आपने अपने आप से तैयार कर लेनी है, ठीक। तो दो पॉकेट दो शीट हमारे पास रेडी हो गई हैं। अब हमने जिप ले लेनी है और जिप ये जो शीट हमने तैयार की है वो 10.5 इंचेस की लंबाई में है, ठीक है ना। तो हमने जिप एक्स्ट्रा लेनी है, सीधे पे उल्टा रखना है और स्टिच कर लेना है, ठीक है। तो मैंने सीधे पे उल्टा रखा और स्टिच कर लिया और जिप को एक्स्ट्रा लिया है। तो फिर एक पॉकेट वाला हिस्सा और एक बिना पॉकेट वाला हिस्सा ले लेना है। तो बिना पॉकेट वाले हिस्से को इस तरीके से रखना है और स्टिच करना है, ठीक है।
तो दो ये शीट हमारी जुड़ गई एक ही कोने पे, एक ही साइड पे, ठीक है? तो एक ही साइड पे दो शीट जुड़ गई, अब हमें ऐसे पलट लेना है और ये दोनों सीट एक साइड आ गई। अब फिर से हमने क्या करना है, अब हमें लेनी है प्लेन शीट और अगर हम जिप को ऊपर रखेंगे तो ज़्यादा अच्छी सिलाई आएगी। तो यहाँ से हमने स्टिच कर लेना है, मैंने स्टिच कर लिया। अब इस तरीके से फिर घुमा लेंगे इसको, इस तरीके से ही आ जाएगा। अब फिर हम इसको पलट लेंगे और फिर हम इस पर जिप वाले हिस्से की शीट रखेंगे। ध्यान रहे ऐसे ही रखना है जैसे मैंने रखा है, ठीक है। अगर आप नहीं समझ पा रहे हैं तो वीडियो थोड़ा धीरे धीरे देख लें, स्किप करके ना देखें। तो यहाँ देख रहे हैं इस तरीके से रखना है, मैंने रखा और सिलाई कर लिया। तो ये देखिए एक और ये दो, ठीक, तीन और ये चार। तो दो शीट हमारी एक साइड आ गई और दो शीट एक साइड आ गई और जिप की फिनिशिंग भी हो गई, ठीक है। एक पॉकेट एक साइड, एक पॉकेट एक साइड। तो यहाँ पर हमने इसमें टॉप स्टिच करना है और डबल टॉप स्टिच करना है। अब दूसरी साइड में भी ऐसा ही करना है। देखिए एक पॉकेट वाला हिस्सा, एक प्लेन हिस्सा। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि कैसे कैसे मैंने कपड़ा लिया है, शीट ली है, ठीक है। तो इसमें भी मैंने डबल टॉप स्टिच कर ली और ये फिनिशिंग के साथ चारों शीटें हमारे पास रेडी हैं। एक साइड एक पॉकेट और एक प्लेन पीस और एक पॉकेट और एक प्लेन पीस आ जाएगा, ठीक है। तो एक साइड अंदर आ जाएगी और एक साइड बाहर आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं, उसके बाद हमने इसमें दो रनर ऐड कर लेने हैं और उस साइड को रनर ऐड करने हैं जिस साइड को हमें फ्रंट रखना है, ठीक है। तो फ्रंट आप किधर से भी ले सकते हो, अगर फिनिशिंग के साथ बना रहे हो, अगर थोड़ा रफ है तो एक साइड जो रफ है थोड़ी अंदर ले लो, लेकिन वैसे मेरा दोनों साइड से सेम है तो मैं कोई सी भी साइड ले सकती हूँ। तो टू इंचेस चौड़ा और सिक्स इंच लंबा, यानी कि दो इंच की चौड़ाई और छः इंच की लंबाई की एक स्ट्रैप तैयार कर लेंगे इस प्रकार से, पतली सी, ठीक है। और इसको डबल फोल्ड करेंगे। एक लॉक टाइप का है, उसमें इसमें मैंने ऐसे करके डाल लिया है, डबल फोल्ड कर लिया है। और तीन शीट को एक साइड कर देंगे और जिस साइड हमें फ्रंट रखना है, यानी कि सामने रखना है, बिल्कुल सीधा रखना है, उस साइड में सिंगल सीट पर, यानी कि एक शीट पर हमें सिलाई करके इसको जोड़ लेना है। मैंने जोड़ लिया है, ठीक है। सिर्फ एक शीट में जोड़ा है जिसको मैंने सामने रखना है, यानी कि बाहर साइड में रखना है, ठीक। अब जिप वाले हिस्से से इस प्रकार से हम रखेंगे, ये देखिए एक पॉकेट वाला हिस्सा और एक प्लेन वाला हिस्सा, ये दो दो साइड में, दोनों साइड में सेम आ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे भी आप देख रहे हैं एक पॉकेट वाला हिस्सा और एक प्लेन हिस्सा। जब आप सिलाई करेंगे तो आप किधर से भी देखें, किधर को भी ये दिखाई देगा, दोनों साइड में सेम सिलाई आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ से ओपन साइड छोड़ना है, इस तरीके से, इस तरीके से किनारे किनारे सिलाई करके इसको रेडी करना है। मैंने ओपन साइड छोड़ा है, लेकिन इसमें वीडियो में थोड़ा पलट लिया है मैंने तो दूसरी साइड इसकी पॉकेट आ गई है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं इस तरीके से ये सिल करके तैयार कर लिया है। और किनारे को जब हम कोने को सिलेंगे तो इस तरीके से पकड़ेंगे, ये देखिए इस तरीके से, ताकि ये सिलाई करते समय मोटा ना हो। ठीक है, कॉर्नर बना लेंगे इस प्रकार से जैसे मैंने बनाया है और एक इंच पर टिक करेंगे। ठीक है, वन इंच पर टिक करेंगे इस तरीके से जैसे मैं कर रही हूँ। तो चारों कॉर्नर में सेम तरीके से कोने बनाने हैं और जैसे मैंने पकड़े हैं उसी तरीके से पकड़ना है, वन इंच पर टिक करना है ताकि मोटा ना हो। ठीक है, और सिलने में भी इजी रहे। अब इस तरीके से अगर देखेंगे तो टू इंचेस आ जाएगा हमारा टिक और इस तरीके से देखेंगे तो वन इंच आएगा। ठीक, तो चारों कॉर्नर को टिक के अनुसार हमें सिलाई कर लेना है। ठीक है, तो यहाँ आप देख रहे हैं ये ओपन साइड है, तो चारों कॉर्नर मैंने सिल लिए हैं सेम टिक पर वन वन इंच के अंतर से। ठीक है, और कॉर्नर भी आप देख रहे हैं वैसे ही मैंने फोल्ड किए हैं जैसे आपको दिखा रही थी। ये देखिए तीसरा कोना और ये चौथा कोना। ठीक है ना, और ये हमने कट कर लेनी है जिप, जो भी एक्स्ट्रा होगी वो। तो जिस साइड से हमने ओपन छोड़ा था ये साइड हमारी अंदर जाएगी। ठीक है, जो साइड हमने ओपन छोड़ा है वो अंदर जाएगी और जिसमें ओपन नहीं छोड़ा है वो साइड बाहर आएगी। तो यहाँ आप देख रहे हैं ये कॉर्नर कितने अच्छे आ गए हैं, चारों कॉर्नर बहुत अच्छे आ गए हैं। और जो हमने ओपन छोड़ा था, खुला छोड़ा था, इसको भी हमें स्टिच कर लेना है, यानी कि सिलाई कर लेनी है। और इसके बाद जो हमने सिलाई की है, ये देखिए कोने भी अच्छे आ गए हैं, इसको हमने अंदर साइड में डाल देना है। देखिए गाइस ये कितनी अच्छी ट्रिक है, अंदर से भी सेम है, बाहर से भी सेम है, बस सिर्फ जिप लगाने से ही इसमें अंतर आ गया है। तो बाहर भी पॉकेट है और अंदर भी पॉकेट है और फिनिशिंग के साथ है। ठीक है, क्योंकि आप जानते हैं महिलाओं को तो या लेडीज़ को या गर्ल्स को सब चीज़ अच्छी ही पसंद आती है और सुंदर ही पसंद आती है, है ना। तो यहाँ आप देख रहे हैं कितनी सुंदर ये किट तैयार हो गई है। अभी इसका स्पेस मैं आपको दिखाने वाली हूँ और इसमें एक ड्रेस का भी कुछ मैं ऐड करूँगी, आप देखना। देखिए एक चश्मा आ गया मेरा और एक फ़ोन आ गया और एक वॉलेट भी आ गया। यहाँ पे आप देख रहे हैं कितना अच्छा ये पर्स यानी कि bag तैयार हो गया। इसकी लेंथ एक बिलान तीन इंच है और ऐसे पाँच इंच, ठीक है, और ऐसे नाइन पॉइंट फाइव और डाउन साइड का दो इंच, पॉकेट पाँच इंच, दोनों साइड की पाँच इंच। तो एक चश्मा, एक वॉलेट और एक फ़ोन, बड़ा वाला फ़ोन भी आ जाएगा। ये फ़ोन छोटा वाला है क्योंकि बड़े वाले से मैं वीडियो बना रही हूँ। तो गाइस लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर ये आपको पसंद आए तो आप मुझे कमेंट करें ताकि मुझे और भी हौसला मिले कि मैं आपके लिए वीडियोस अच्छी अच्छी तैयार करूँ। तो यहाँ आप देख रहे हैं गाइस इस तरीके से ये जो इसमें लग रहा है, ये जो भी आप इसमें डेकोरेट हुआ हुआ देख रहे हैं, ये जो लग रहा है ये मेरे बेटी के ड्रेस का है और इसका जो स्टाइल है वो पिन जैसा है। ठीक है, मैं आपको दिखा रही हूँ खोल करके। ये देखिए, जैसे पिन खोलते हैं ना वैसा ही, जैसे छोटे बच्चों की ड्रेसेस में लगा रहता है, readymade ड्रेसेस में, मैंने उसी से लिया है इसको। ठीक है, तो हमें इसको पिन की तरह लगाना है। तो चाहे आपको पसंद आता है तो आप लगा रहने दें और पसंद नहीं आता है तो निकाल दें। ठीक है, तो पिन की तरह इसमें हम ऐड कर सकते हैं। और ये देखिए कितना अच्छा डेकोरेट होकर के ये आ गया। हम हाथ में एज ए वॉलेट भी पकड़ सकते हैं, हैंड पर्स भी पकड़ सकते हैं, हैंड किट भी पकड़ सकते हैं। ठीक है ना गाइज, तो ये देखिए इसकी लंबाई, चौड़ाई और इसका स्पेस। और ये देखिए ये जो कुंडा मैंने डाला है इसमें आप कीवी डाल सकते हैं या कोई डेकोरेट करने के लिए कुछ और भी इसमें ऐड आप कर सकते हैं और भी सुंदर लगेगा। दो रनर डाले हैं, एक पॉकेट में डाला है, एक अंदर वाली पॉकेट में डाला है। तो गाइज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि मैं आपके लिए आसान से आसान वीडियोस bag बनाने की अपने चैनल पर अपलोड करती हूँ। गाइज़ आपको मेरे चैनल पर हर प्रकार का bag मिल जाएगा, छोटा बड़ा storage bag, travel bag, pouch bag, kit, pencil के सब प्रकार के bag आपको मिल जाएंगे। तो गाइस सब्सक्राइब करें और साथ ही आई बटन में मैंने आपके लिए वीडियो शेयर कर दी है एंड स्क्रीन में भी आपके लिए वीडियो शेयर कर दी है। यहाँ से भी क्लिक करके आप मेरे चैनल की और भी वीडियोस देख सकते हैं और Facebook, INSTAGRAM और WhatsApp पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। Okay, bye.